Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। आज ये आप लोगों की कलेक्टिव रीडिंग है और आज हम करने जा रहे हैं उनकी करंट एनर्जी, उनकी फीलिंग्स, उनकी Thoughts, उनका नेक्स्ट मूव आपके लिए क्या होगा, क्या गाइडेंस है आप लोगों की सिचुएशन पर, डिटेल्ड हम जानने की कोशिश करेंगे। तो वीडियो को आपने पूरा देखना है ताकि कुछ भी आप मिस ना कर सकें। तो इस रीडिंग को आप अपने लव इंटरेस्ट के लिए देख सकते हैं, चाहे मेल हैं या फीमेल, सेम जेंडर के लिए भी देख सकते हैं। रिगार्डलेस आपकी क्या सिचुएशन है, आप लोग लेस टू नो कांटेक्ट में हैं, अगर आप सेपरेशन में हैं, अगर आप अपने एक्स के लिए देखना चाहते हैं, आप अपने हस्बैंड के लिए या अपनी वाइफ के लिए देखना चाहते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, ये रीडिंग सब के लिए ओपन है। हमारा फोकस होगा उनकी एनर्जी पर, उनकी फीलिंग्स टुवर्ड्स you, उनका nextaction आपके लिए और उनकी Thoughts आपके लिए क्या हैं। तो शुरुआत से पहले मैं हमेशा आप लोगों से ये कहती हूँ कि ये कार्ड्स पॉसिबिलिटी बताते हैं, आपकी फाइनल Destination सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है, सिर्फ डिवाइन सोर्स ये जानते हैं कि फाइनली आपकी लाइफ में क्या होना है। इसलिए आप लोगों ने अपने दिल और दिमाग को ओपन रखकर इस रीडिंग को देखना है और किसी भी मैसेज को आपने ज़बरदस्ती अपनी सिचुएशन में फ़िट नहीं करना है। अगर शुरुआत के चंद मिनट्स में आपको ये लगे कि आपकी रीडिंग है तो फिर आपने कंटिन्यू करना है, और अगर आपको आपकी गट में ये महसूस हो कि कुछ, कुछ ऑफ है, कुछ आपसे मैच नहीं कर रहा, तो फिर आपने नहीं देखना, क्योंकि बहुत से लोगों के लिए है ये रीडिंग, कलेक्टिव्स देख रहे होते हैं, ज़रूरी नहीं होता कि सबके साथ मैच हो। तो ये ज़रूर आपने अपने जहन में रखना है। अम, इसके अलावा मैं बिल्कुल भी Personal Readings नहीं करती हूँ और मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं, जितने भी फॉलोअर्स हैं, thank you so much आप लोगों के प्यार और सपोर्ट के लिए। I truly deeply appreciate each one of you and I love you all. अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर तो आपने भी इसको सब्सक्राइब करना नहीं भूलना। पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा और share भी कर दीजिएगा। आने वाले दिनों में नो कॉन्टैक्ट पर भी मैं रीडिंग करूँगी। इसके अलावा पिक ए कार्ड्स भी मैं करती रहती हूँ। कुछ लोगों को पिक ए कार्ड पसंद नहीं होती, कलेक्टिव होती है, तो मेरी कोशिश होती है कि मैं बैलेंस करके चलूँ, कुछ दिन पिक ए कार्ड, कुछ दिन कलेक्टिव कर लिया करूँ। ऐसा नहीं है कि मैं सिर्फ कलेक्टिव करती हूँ या सिर्फ पिक ए कार्ड्स करती हूँ। तो आप लोगों ने मेरा साथ थोड़ा सा और देना है। ये कार्ड्स थोड़े से स्लिपरी हैं, इसलिए इनको शफल करना थोड़ा सा मेरे लिए डिफ़िकल्ट होता है। वैसे मैंने इनको ऑलरेडी शफल कर लिया था, लेकिन आप लोगों की तसल्ली के लिए मैं ऑन कैमरा भी इन्हें शफल कर लूँगी। One last time.
ओके, स्पिरिट हमें डिवाइनली गाइड कीजिएगा, डिवाइन मैसेज दीजिएगा, उनकी करंट एनर्जी, उनकी फीलिंग्स, उनकी Thoughts. ये उनकी करंट एनर्जी होगी, ये उनकी फीलिंग्स आपके लिए होंगी और उनकी Thoughts हम चैनल्ड मैसेजेस में देखेंगे। उनका नेक्स्ट मूव हम ऑरेकल से देखेंगे। तो सबसे पहले we have the fool, then we have seven of swords, ten of wands and king of wands. Alright, uh, तो यहाँ पर, uh, एरीज, लियो, सैजिटेरियस है स्ट्रांगली। यहाँ पे मुझे ज़्यादा फायर ही नज़र आ रहा है क्योंकि ten of wands and king of wands ये दोनों फायर हैं एंड द फूल मेरे लिए सैजिटेरियस है। आप इसमें एक्वेरियस ऐड करना चाहें तो आप कर सकते हैं, लेकिन मुझे यहाँ पर यही नज़र आ रहा है। उनकी फीलिंग्स में हम देखेंगे, आपको पता है कि कलेक्टिव रीडिंग्स में सारे स्टार साइंस होते हैं, तो रिगार्डलेस ऑफ स्टार साइंस अगर एनर्जी आप लोगों से मैच होती है तो बिल्कुल आपकी रीडिंग है। तो सबसे पहली चीज़ the fool and seven of swords. I feel के आपके पर्सन एक ऐसे फेज़ से गुजर रहे हैं अपनी ज़िंदगी के कि जिसमें उन्हें ये फ़ील होता है कि उन्होंने बहुत अरसा ख़ुद को किसी धोखे में, किसी डिसेप्शन में रखा है। ये डिसेप्शन ख़ास तौर पे मुझे उनके अपने ज़िंदगी के सोचने के नज़रिए के हवाले से है, आ, ये उनकी अपनी Thoughts के हवाले से है, ये सारा उनकी थ्री डी लाइफ के इर्द गिर्द घूमती है। सेवन ऑफ सोर्ड्स, उनको ऐसा फील होता है कि वो ज़िंदगी में किसी पर भी बिलीव नहीं कर सकते हैं, वो बहुत ज़्यादा अपसेट दिखाई दे रहे हैं, ओवरबर्डन दिखाई दे रहे हैं। आपके पर्सन ने अपनी ज़िंदगी को एक नए सिरे से शुरू करना चाहते हैं। अ, वो इस वक्त अलोन टाइम ढूंढ रहे हैं। वो आई थिंक कि सेल्फ लव की जर्नी पर हैं। अगर ये सेल्फ लव नहीं है तो I feel with the king of wands के आपके पर्सन ज़िंदगी में, अ, पावर चाहते हैं। उनको ऐसा फील हो रहा है अभी कि हर चीज़ आउट ऑफ कंट्रोल है, कुछ भी उनके हाथ में नहीं, कुछ भी उनके बस में नहीं है, और वो कोशिश कर रहे हैं कि ख़ुद को किसी तरह से स्टेबल कर लें, अपनी थ्री डी लाइफ को किसी तरह से स्टेबल कर लें, चाहे वो रिलेशनशिप्स के मामले में हो, उनके फाइनेंसेस के मामले में भी हो सकता है कि वहाँ पर थोड़ी सी परेशानी है। रिसेंटली I feel कि उनमें से किसी को फाइनेंशियल सिचुएशन में धोखा हुआ है, प्रॉब्लम हुआ है और वो ख़ुद को बहुत ज़्यादा लोनली फील कर रहे हैं और अब वो ये चाहते हैं कि वो इस जर्नी पर अकेले ही चलें।
उनको किसी का साथ नहीं चाहिए। वो ये फील कर रहे हैं कि दे आर गुड इनफ, वो ये फील कर रहे हैं कि वो इस जर्नी पर अकेले हैं, उन्होंने ख़ुद से एक्सप्लोर करना है, ख़ुद से आगे बढ़ना है, उन्हें किसी का साथ नहीं चाहिए क्योंकि लोगों से उन्हें हमेशा धोखा मिला है, लोगों ने उन्हें मिसअंडरस्टैंड किया है, लोगों ने उन्हें यूज़ किया है, लोगों ने उन पर प्रेशर बिल्डअप किया है, लोगों ने हमेशा उनसे अपना मतलब पूरा करवाया है, लोगों ने हमेशा उन्हें यूज़ किया है। वो इस वक्त ये फील कर रहे हैं। ओवरऑल uh, आपके पर्सन की मुझे ये एनर्जी फील हो रही है कि वो अपनी ज़िंदगी को फिर से शुरू करना चाहते हैं, अपनी ज़िंदगी का कंट्रोल अपने हाथ में रखना चाहते हैं। वो नहीं चाहते कि किसी और के पास ये अथॉरिटी हो कि वो उन्हें यूज़ कर सके या उनसे अपना मतलब पूरा करवा सके। तो आपके पर्सन इस वक्त बहुत पावर में फ़ील हो रहे हैं मुझे। आई थिंक कि ये फ़ेज़ या तो गुज़र गया है उनका जिसमें वो परेशान थे, या ये फ़ेज़ अभी चल रहा है कि जिसमें वो बहुत ज़्यादा परेशान हैं। लेकिन ईदर वे आपके पर्सन बहुत ज़्यादा पावर में आने वाले हैं, बहुत ज़्यादा एम्बिशियस फील हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा इनके अंदर आगे बढ़ने का जज्बा है, ज़िंदगी में कुछ कर दिखाने का जज्बा है। They want to challenge people, वो लोगों को दिखाना चाहते हैं, वो अपने आप को प्रूव करना चाहते हैं किसी ना किसी अंदाज़ में, और ये उनकी एनर्जी है। आपके पर्सन इस वक्त बिल्कुल अकेले हैं और वो अपनी ज़िंदगी के हवाले से पैशनेट हैं। ऐसा नहीं कि ये बिल्कुल टूट गए हैं, इन्होंने बहुत फील किया, लोनली भी, तकलीफ़ भी फील की, प्रेशर फील किया, बर्डन फील किया, लेकिन जो भी हुआ उनकी ज़िंदगी में या चल रहा है वो इस फेज़ में से निकलने वाले हैं और कंप्लीट पावर में आने वाले हैं, क्योंकि उन्होंने ये डिसाइड किया है अपने लिए कि अब वो किसी चीज़ से डरेंगे नहीं, बल्कि हर किसी से लड़ेंगे, लड़कर आगे बढ़ेंगे और अपने आप को मनवा के रहेंगे। वो हार मानने वालों में से नहीं है। बहुत ज़्यादा फायर है यहाँ पर। अगर वो फायर साइन नहीं भी हैं तो आई फील कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा फायर एनर्जी है, पैशनेट फील कर रहे हैं। अब हम ये देखते हैं कि वो आपके लिए ख़ास तौर पर क्या फील कर रहे हैं। We have Ace of Wands, wow, ये खूबसूरत कार्ड है। And then we have Four of Swords, Six of Chalices, reversals मैं नहीं पढ़ती हूँ। And then we have Queen of Wands, wow, तो आपके लिए बहुत ज़्यादा फायर है, बहुत ज़्यादा पैशन है, आपको बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं। आई फील कि आपका इनके साथ सोल कनेक्शन है, या आपके सोलमेट या ट्विन फ्लेम हो सकते हैं। आ, वो आपको बिल्कुल अपने काउंटर पार्ट की तरह देखते हैं। आई फील कि आप दोनों फायर साइन हैं। We have King of Wands and Queen of Wands, but ज़रूरी नहीं है, डिफरेंस डिफरेंस हो सकता है।
लेकिन आपके लिए वो बहुत ज़्यादा पैशनेट हैं, लेकिन दे फील कि वो अभी आपके लिए कोई एक्शन नहीं ले सकते हैं। हम देखेंगे अभी कि उनका एक्शन आपके लिए क्या होगा। आपको वो मिस बहुत ज़्यादा कर रहे हैं। आई फील कि आप लोगों में बहुत ज़्यादा कम्युनिकेशन नहीं हो रही। अगर कम्युनिकेशन हो भी रही है तो वो बहुत ज़्यादा सरफेस पे हो रही है, पैशन बेस्ड कम्युनिकेशन हो रही है। आप लोग अच्छे से कम्युनिकेट कर रहे हैं अगर कर रहे हैं तो। आ, कुछ लोगों का मुझे ऐसे लगता है कि जब आप कम्युनिकेशन करते हैं, उनके साथ कम्युनिकेट करते हैं, तो छोटी छोटी बातों पर आपकी बहुत फ़ाइट होती है। जब मैंने ये कहा तो नाइन ट्वेंटी टू हो रहे थे, किसी के लिए सिग्निफिकेंट हो सकता है। आ, तो आई फील कि आपके पर्सन के साथ आपका बहुत बहुत ज़्यादा झगड़ा होता है, क्योंकि आप दोनों अगर फायर साइन हैं तो आ, आप दोनों ही काफ़ी ज़्यादा आपके अंदर लीडरशिप क्वालिटीज़ हैं, आप दोनों ही बहुत ज़्यादा इंडिपेंडेंट हैं, तो थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होता होगा आपको एक पेज पर आने में। आपके पर्सन लेकिन आपके लिए बहुत ज़्यादा पैशनेट हैं, आपसे बहुत प्यार करते हैं, आपको बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं। जो मेमोरीज़ आपके साथ थीं, जो कुछ भी आप लोगों के आप लोगों ने शेयर किया, उन्हें वो सब कुछ याद है, वो कुछ भी नहीं भूले हैं। लेकिन उन्हें ऐसा फील होता है कि उनकी ज़िंदगी का इस वक्त एक फ़ेज़ ऐसा चल रहा है कि जिसमें उन्होंने अपने आप को बनाना है, मनवाना है, अपने लिए कुछ करना है। वो इस वक्त अपने लिए, अपने एम्बिशंस के लिए जीना चाहते हैं। प्यार है, इसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन वो अपने लिए जीना चाहते हैं एंड दे फील कि आपको उन्हें सपोर्ट करना चाहिए। कहीं ना कहीं वो ये भी सोचते हैं कि अगर वो एक balanced healthy state of mind में होंगे, अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे होंगे, तो ये आपके लिए भी अच्छा होगा, ये आपके फेवर में भी जाएगा और इसलिए भी आपको उन्हें सपोर्ट करना चाहिए। लेकिन शायद आपका ये ख्याल हो कि अब आपको सेटल डाउन होना है, अब आप मज़ीद ज़िंदगी में काम नहीं करना चाहते हैं। अगर आप फ़ीमेल हैं तो ख़ास तौर पे आप ये सोचती होंगी कि अब आपने सेटल डाउन होना है, लेकिन आपके पर्सन का पॉइंट ऑफ व्यू आपसे डिफरेंट है, क्योंकि वो एम्बिशियस हैं, उन्होंने बहुत कुछ अचीव करना है अभी और उसके बाद ही वो आपको परस्यू करेंगे। और ऐसा भी हो सकता है कि आप अगर मेल हैं तो आपके कुछ गोल्स हैं जो आप अचीव करना चाहते हैं और आपके जो काउंटर पार्ट हैं जिनके बारे में आप पूछना चाह रहे हैं वो ये कहती होंगी कि आप उनसे कमिटमेंट कर लें, वो आपको सपोर्ट भी करेंगी, लेकिन आपका ये पॉइंट ऑफ व्यू होगा कि मुझे पहले गोल्स अचीव करने हैं और फिर हम यूनियन में जाएंगे। तो कुछ इस तरह की चीज़ें मुझे यहाँ पर फील हो रही हैं। आ, लेकिन जो भी है यहाँ पर प्यार बहुत ज़्यादा है, पैशनेट कम्युनिकेशन है। कुछ लोगों के दरमियान में शायद फ़ाइट हो जाती है, ऑन एंड ऑफ लड़ाई हो जाती है आप लोगों की। अब हम उनकी तरफ से चैनल्ड मैसेजेस देख लेते हैं आप लोगों के लिए कि अगर अभी वो आपसे कुछ कहते तो क्या कहते। ये बहुत सारे मैसेजेस हैं, इनको मैं यहाँ पर रख देती हूँ।
First we have I am totally heartbroken. Yes, इस फेज से वो गुजरे हैं, बहुत ज़्यादा पेन हुई है उन्हें, क्योंकि we have ten of wands and seven of swords. उन्हें कहीं ना कहीं ये भी फील होता है कि शायद आपने उन्हें चीट किया है, बट ये स्पेसिफिक क्वेश्चन, सॉरी, स्पेसिफिक मैसेज था। हो सकता है आप ये सोचते हों कि उन्होंने चीट किया है। You are so beautiful. Yes, आप बहुत खूबसूरत हैं, वो आपसे ये कहना चाहते हैं। बहुत अट्रैक्शन है यहाँ पर, फायर है। Then we have being apart from you is painful. Yes, आपसे दूर रहना काफ़ी पेनफुल है उनके लिए। Dreaming about you all the time, तो आप उनके जहन में हैं। मे बी आप इनको मैनिफेस्ट करना चाह रहे हैं अपनी ज़िंदगी में। I am attracted to you, इसमें कोई शक नहीं। I admire you, adore you, appreciate you. दो आ गए हमारे पास। You are perfect with your imperfections. I was looking at your picture. Wow, तो ये सिक्स ऑफ चैलिसेस हमारे पास आया, जिससे हमें ये पता चल रहा है कि जो भी मेमोरीज थी आप लोगों की, जो पिक्चर्स हैं उनके पास आपकी, वो देखते हैं उन पिक्चर्स को। Can't get enough of you. I want to surprise you. Yes, क्योंकि वो चेंज होना चाहते हैं। I made a huge mistake. उन्हें रियलाइज़ हो रहा है कि आपसे दूर जाना उनकी गलती थी। इस जर्नी पर आपको भी साथ लेके जाते। वाओ, आई लव यू। इसके आगे मुझे लगता है कि कोई और सवाल नहीं रह जाता। यहाँ से भी कुछ मैसेजेस अब हम ले लेते हैं। I want to tell you how I feel. कुछ, कुछ लोगों के लिए, बहुत थोड़े लोगों के लिए आई फील कि ये अनकन्फेस्ड लव हो सकता है। You are my passion. Yes, I keep falling in love with you. अगर वो आपसे दूर जाने का सोचा भी उन्होंने तो वो कर नहीं पाए ऐसा। I can picture a life with you. तो स्टिल वो आपके साथ फ्यूचर देखते हैं, खुद को इमेजिन करते हैं आपके साथ यूनियन में। Why did you leave me? उन्हें ऐसा फील होता है कि शायद आपने उन, उन्हें छोड़ा और आपने चीट किया उन्हें। Is it too late? तो वो आपसे ये क्वेश्चन कर रहे हैं कि क्या बहुत देर हो चुकी है अब। I am working hard towards my goals. तो यस, ये वो बात थी जो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही थी कि वो बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं, ज़िंदगी में कुछ अचीव करना चाहते हैं, कुछ बनना चाहते हैं, कुछ क्रिएट करना चाहते हैं, सॉलिड फाउंडेशन क्रिएट करना चाहते हैं अपने लिए, आई फील। और शायद इस वजह से आप लोगों के दरमियान में थोड़ी सी फ़ाइट हुई है। मे बी ये आपको कमिटमेंट नहीं दे रहे थे, सेटल डाउन नहीं हो रहे थे और आपने कहा कि बस अब मुझे आपके साथ नहीं रहना है, आपने वॉक अवे कर दिया, इसीलिए उनको ये फील होता है कि शायद आपने उन्हें चीट किया है। कुछ और मैसेजेस भी हम इसमें से ले लेते हैं। Our love will conquer all. Yes, क्योंकि आप लोगों का लव बहुत पावरफुल है, ये कनेक्शन बहुत स्ट्रॉन्ग है, आप लोग पावर कपल हो सकते हैं, बन सकते हैं, क्योंकि आप दोनों की एनर्जीज बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हैं। आई फील इनको मैं थोड़ा सा साइड पर रख देती हूँ ताकि आपको कार्ड्स सारे नज़र आ जाएं। प्लीज़ बेयर विद मी। और इसके बाद हम देखेंगे कि उनका nextaction आप लोगों के लिए क्या हो सकता है। आई होप कि ये सारे आपको नज़र आ रहे हों। Okay, next we have, oh, two cards. I find you in music. तो मे बी म्यूज़िक के ज़रिए वो आपसे कम्युनिकेट करें, कुछ सॉन्ग्स जो आपको उनकी याद दिलाते हों। कुछ ऐसे सॉन्ग्स भी हैं जो उन्हें आपकी याद दिलाते हैं। You are my best friend. तो आपने उन्हें बहुत अंडरस्टैंड किया, आप लोगों की बहुत अच्छी केमिस्ट्री थी आप लोगों के दरमियान में, फ्रेंडशिप थी बहुत अच्छी, आप दोनों आ, बहुत ओपन थे एक दूसरे के साथ। I am addicted to you, yes. और मुझे लगता है कि अब बस हमें यहीं पर रोक देना चाहिए इन चैनल मैसेजेस को। बहुत अट्रैक्टेड हैं आपसे, प्यार है, पैशन है, लव है, uh, सिर्फ यहाँ पर स्टेबिलिटी आना बाकी है। थोड़ी सी अर्थ एनर्जी की यहाँ पर कमी है आज की रीडिंग में, जो कि हमें थोड़े से प्रैक्टिकलिटी के बारे में बताती है एंड थोड़े से लॉजिक की कमी है। तो आपके पर्सन अभी बहुत ज़्यादा पैशन बेस्ड एनर्जी में है, लव तो आपसे करते ही हैं, लेकिन जो आपको चाहिए स्टेबिलिटी अभी वो आपको नहीं दे पा रहे हैं और शायद इसी वजह से आप लोगों के प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रहे हैं। अब हम ये देखते हैं कि उनका nextaction क्या होगा आपके लिए, या इन जनरल वो क्या करने वाले हैं। Okay, two cards we have, finances and career and codependency. Yes, Uh, addictions are affecting your romantic life and financial issues are a factor in your love life right now. तो आप में से कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आपके पर्सन की कुछ एडिक्शंस हैं जो आपको पसंद नहीं हैं, आप चाहते हैं कि वो उनको ख़त्म कर दें। कुछ लोगों के लिए थर्ड पार्टी हो सकती है और बाकी तमाम लोगों के लिए जिनके लिए आज मैं ये रीडिंग कर रही हूँ, उनके लिए मुझे शुरुआत से अब तक रीडिंग में नज़र आया कि फाइनेंसेस और करियर पर आपके पर्सन बहुत ज़्यादा फोकस्ड हैं, बहुत ज़्यादा ड्रिवन हैं, एम्बिशियस हैं अपने फ्यूचर को लेकर और उस पर बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं। With the codependency I feel कि इस वक्त वो कोई जॉब करते हैं और शायद वो अपना खुद का कोई बिज़नेस खड़ा करना चाहते हैं और ये प्रॉब्लम है एक, लेकिन वो, वो जितने एम्बिशियस हैं वो अपना ये गोल अचीव कर लेंगे, क्योंकि आपके पर्सन को ये फील होता है कि ये नौकरी, ये जॉब एक कोडिपेंडेंट चीज़ है जिससे वो ख़ुद को डिटैच करना चाहते हैं। वो कोडिपेंडेंट नहीं होना चाहते, कम्प्लीटली इंडिपेंडेंट होना चाहते हैं। And for some of you ये भी हो सकता है कि उन्हें अभी कमिटमेंट से डर लगता हो, फियर हो उनका कि शायद अगर वो कमिटमेंट में जाएंगे तो वो कोडिपेंडेंट हो जाएंगे, उनकी आज़ादी ख़त्म हो जाएगी, उनका अलोन टाइम, उनकी फ्रीडम उनसे छीन ली जाएगी। और इसीलिए हमारे पास द फूल भी आया था स्टार्टिंग में। तो आप मैसेजेस को वैसे लीजिएगा जैसे आपसे रेजोनेट करते हैं, लेकिन I feel कि इस कोडिपेंडेंसी वाले इशू को ओवरकम करना चाहते हैं। ये दोनों कार्ड इस वक्त हमारे पास उनके nextaction के लिए आए हैं और ये हमें बता रहे हैं कि एक तो वो अपने फाइनेंसेस पर फ़िलहाल फोकस कर रहे हैं और दूसरा ये कि वो कोडिपेंडेंसी से निकलना चाहते हैं और ये जो भी फियर है कमिटमेंट और कोडिपेंडेंसी का मिलकर उससे ओवरकम करना चाहते हैं, विच इज़ ब्यूटीफुल, जो कि आपके फेवर में ही जाएगा और ये टोटली आप पर होगा कि आपने इनका वेट करना है या नहीं। Two more cards, spirit. Okay, we have heart to heart conversation. तो कम्युनिकेशन आ रही है आप लोगों की तरफ, क्लियरली मुझे ये नज़र आ रहा है। Honestly discuss your feelings with each other. तो I feel कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी कम्युनिकेशन की, और अगर कम्युनिकेशन आपकी चल भी रही थी तो जैसे मैंने कहा कि यहाँ पर डीप कन्वर्सेशन की ज़रूरत है जिसमें आपके पर्सन अपने फियर्स आपके सामने रखें, जिस पर अपनी डीप Thoughts वो आपके साथ शेयर करें, तभी आप लोगों के मसाइल ख़त्म हो सकते हैं। एंड ऑब्वियसली ये उनकी फ्री विल है कि उन्होंने आपसे कम्युनिकेट करना है या नहीं करना है, लेकिन स्पिरिट ने हमें ये बताया है कि अपॉर्चुनिटी है, पॉसिबिलिटी है कि वो आपसे कम्युनिकेट करेंगे। आ, दो कार्ड्स आ गए तो हम ये दोनों ही रख लेंगे। Release your ex and new love. हो सकता है आप में से कुछ लोग न्यू लव ढूंढ रहे हैं, आप लोग तंग आ चुके हैं, फ्रस्ट्रेट हो चुके हैं अपने पर्सन की आदतों से, एडिक्शन से, जो कुछ भी उनकी ज़िंदगी में है। थर्ड पार्टी अगर है तो थर्ड पार्टी से आप लोग तंग आ चुके हैं एंड फाइनली आपने मूव ऑन करने का सोचा है और आपको न्यू लव चाहिए। जिन लोगों को न्यू लव अपनी ज़िंदगी में चाहिए, आप लोगों की ज़िंदगी में न्यू लव ज़रूर आएगा अगर आप अट्रैक्ट कर रहे हैं इस वक्त न्यू लव। Uh, लेकिन बाकी लोगों के लिए जो अपने इस कनेक्शन के बारे में पूछ रहे थे, I feel कि अगर आपके, आपकी यहाँ पर कोडिपेंडेंसी एंड कोई एक्स का इशू था या कोई पास्ट एनर्जी थी, पास्ट फियर था कोडिपेंडेंसी से रिलेटेड, तो वो रिलीज़ होने वाला है। आपके पर्सन एक्स को रिलीज़ कर देंगे अगर उनकी ज़िंदगी में है, या एक्स से रिलेटेड एनर्जी उनकी ज़िंदगी में है तो वो उसको रिलीज़ कर देंगे। उनका nextaction यही होगा कि वो कम्प्लीटली अपने दिल को हील करना चाहेंगे, ओपन अप करना चाहेंगे आपके लिए, और आप लोगों का ये लव रिन्यू हो जाएगा, आप लोगों का ये कनेक्शन रिन्यू हो जाएगा, आप लोगों के इस कनेक्शन में एक न्यू बिगिनिंग होगी, यू नो, न्यू बिगिनिंग है आप लोगों के लिए। बहुत खूबसूरत मैसेज है। अब हम आपके लिए कुछ और गाइडेंस देख लेते हैं। Last message, Last message spirit, okay. The answers you need are coming. Full moon in Gemini, Gemini भी कोई हो सकता है, uh, लेकिन रिगार्डलेस ऑफ स्टार साइंस, जो भी आपके जहन में क्वेश्चंस थे अपने पर्सन से रिलेटेड या अपनी ज़िंदगी से रिलेटेड, जो क्लैरिटी आपको चाहिए थी वो आपको मिलने वाली है बहुत जल्दी, क्योंकि we have heart to heart conversation. Maybe आपके पर्सन आपको क्लियरली कुछ बता नहीं रहे थे और यही आप लोगों की सिचुएशन में कन्फ्यूजन पैदा कर रहा था, लेकिन आपके पर्सन आपको कम्युनिकेशन देंगे और बड़ी डीप कम्युनिकेशन होने वाली है उनसे आपकी, और आपके जहन में जितने भी क्वेश्चन मार्क्स थे वो सब गायब हो जाएंगे, ख़त्म हो जाएंगे। बहुत खूबसूरत है एनर्जी। तो आपसे कहा जा रहा है बी पेशेंट, थोड़े से पेशेंट आप और रहें। एंड I know जब पेशेंस का लफ्ज़ आता है तो बहुत गुस्सा आता है, लेकिन you can do it. And then we have prosperity lies ahead. New moon in Taurus, yes, बहुत प्रॉस्पेरिटी है, आंसर्स आ रहे हैं, क्लैरिटी आ रही है, न्यू बिगिनिंग्स आप लोगों के लिए रेडी हैं, बस आप लोगों ने रिसेप्टिव मोड में रहना है, सब कुछ आपके लिए अलाइन हो रहा है। बहुत खूबसूरत, अ, एनर्जी, बहुत अच्छी रीडिंग थी ये। कुछ भी आप लोगों से रेजोनेट किया, पसंद आया आप लोगों को, मुझे आपने ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताना है। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जाते जाते मेरी हमेशा आप लोगों के लिए दुआ होती है कि आप लोग अपनी ज़िंदगी में जो भी मैनिफेस्ट कर रहे हैं, न्यू लव, ट्रू लव आपकी ज़िंदगी में ज़रूर मैनिफेस्ट हो और ज़रूर होगा, क्योंकि you are worthy of love and you are lovable. अपने आप को ये ज़रूर बताया करें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। I will see you in my next video. Till then, love you lots, bye bye.